नमस्कार, प्रणाम। आप देख रहे हैं News Sach Tak, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप सभी का स्वागत है हमारे न्यूज़ चैनल में। अभी हम हाजिर हैं बाबा महेंद्र नाथ के दरबार में। माता पार्वती, जगदम्बा महाकाली, माता पार्वती का दरबार दिखाओ। ये हमारे भोलेनाथ का दरबार, घंटियाँ लगी हुई हैं, घंटी की टनाटन, शोरगुल, कितना अच्छा लग रहा है ये देख। ऊपर काफी दूर दूर से लोग यहाँ आते हैं दर्शन करने। ये सारी व्यवस्था यहाँ पे महाराज जी लोग पूजा करा रहे हैं, सब कुछ देख सकते हैं आप। बाबा का दर्शन कर सकते हैं। नजदीक से दिखा दो, नजदीक से दिखा दो ना बाबा का फोटो। पहले अपने हाथ पैर को धो लेना चाहिए, ऐसी मान्यता है हमारे हिंदू धर्म में। हर हर महादेव। चलते हैं अंदर और दर्शन कराते हैं बाबा का आपको। आइए। मंदिर के अंदर थे और मंदिर से बाहर निकलते ही काल भैरव नमः, बटुक भैरव नमः, महादेव नमः, ये जो आप देख रहे हैं अच्छे तरीके से लिखा गया है।
हे प्रभु,
यहाँ पे बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं। यहाँ पे शादी विवाह हो रही है। यहाँ पे देखिए, आप दूसरे साइड देख सकते हैं कि यहाँ पे हवन कीर्तन हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, भजन हो रहा है। और इसके साथ साथ यहाँ पे आ जाओ, अंदर आ जाओ।
हे प्रभु, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः
श्री राम जानकी मंदिर।
नमः शिवाय।
जय श्री राम, जय श्री राम। नजदीक से दिखाओ, श्री राम जानकी मंदिर है। और यहीं पे बगल में ही हमारे वीर बजरंगी बैठे हुए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे वीर बजरंगी में। जय बजरंग बली। शोल्डर से लगाओ, जय बजरंग बली। मेरे शोल्डर से लगाओ, कान्हा से, शोल्डर से। आओ, यहाँ पे खुले शब्द में लिखा गया है, मंदिर में गहना पहनकर प्रवेश ना करें। आ जाओ, आ जाओ, चलते हैं मेन मुख्य द्वार पे। माता पार्वती का ये स्थान है, जगदम्बा महाकाली जी का ये स्थान है। आपको अच्छे तरीके से दिखाते हैं, माता पार्वती यहाँ विराजमान है।
नमः
आ जाओ, यहाँ पे फोटो खींचने की व्यवस्था। पंडित जी के पैसा गिरल बा के बा भैया, यहाँ अली है जाए 10 रुपया गिरल बा के दवा के मैं। अच्छा अच्छा, अभी 10 रुपया किसी का गिरा हुआ था, बाबा को दे देते हैं। आ जाओ इधर आ जाओ, नजदीक से, नजदीक से सब लिखल हुआ। यहाँ पे फोटो खींचने की व्यवस्था है, अगर किसी को फोटो खिंचवाना है तो आके यहाँ पे सारी सुविधाएं हैं, फोटो खिंचवा सकते हैं। चलो आ जाओ, दिखाते हैं ये 52 बीघे का पोखरा। आ जाओ। कहते हैं जहाँ पे आने से जीवन के सारे दुख दूर हो जाए। और अभी हम हाजिर हैं उसी ही बाबा के दरबार में जिनका नाम है baba mahendra nath. और ये आप देख रहे हैं हमारे सामने कितना बड़ा तालाब, इसको पोखरा कहा जाता है हमारे बिहार में। बिहार के छपरा जिले के रसूलपुर गांव से सटे महेंद्र नाथ का गांव है, जहां पर ये मंदिर भव्य स्थित है। यहाँ की एक कहानी है जिस कहानी में बताया गया है कि महेंद्र नाथ कुष्ठ रोगी से ग्रस्त थे, कुष्ठ रोगी थे।
और वो कहीं जा रहे थे यहाँ से, इसी रास्ते से होके, और वहाँ यहाँ पे आने से उनको शौचालय की वजह से यहाँ रुकना पड़ा और शौचालय के लिए यूज किया गया पानी, जिसकी पानी के वजह से कुष्ठ रोग उनका ठीक हो गया था। और उन्होंने ये 512 बीघा जमीन यहाँ दान किया था, जिसमें 52 बीघे में ये तालाब बनाया गया है, जहाँ पे यहाँ का मानना है कि जो भी लोग यहाँ आके स्नान करते हैं और सच्चे दिल से सच्चे भावना से यहाँ आके बाबा के दरबार में आते हैं, उनकी सारी मनोकामना पूर्ण होती है। ये पोखरा, ये तालाब कितना स्वच्छ और कितना सुंदर है। जो भी लोग यहाँ आते हैं सच्चे दिल से आते हैं, उनकी मनोकामना पूर्ण होती है। जो भी लोग हमारे वीडियो को देखेंगे, जो भी लोग देख रहे हैं, उन सबसे ये आग्रह है कि एक बार आप जरूर आएँ और सच्चे दिल से आएँ, अपनी मनोकामना के साथ आएँ और यहाँ आने के बाद आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण होगी। ऐसे चलिए हम बात करते हैं, एक बाबा यहाँ पे हमें दिखाई दे रहे हैं, बहुत बुजुर्ग बाबा हैं, इनसे पूछते हैं कि उस पोखरे का क्या इतिहास है और बात करते हैं कि मंदिर में कितने दिन से रुआ बनी?
बहुत।
बहुत दिन से। अच्छा, कि मंदिर के कहानी का बा बाबा, तनी सा बताएं। जी
महेंद्र विक्रम सहादेव कुष्ठ रोग के रोगी रहे, तो उजात नए शीशम गंगा सेवन करे, उनका पैखाना पानी अपन मंगल पैखाना जाए करे, पैखाना से पानी आए, उनको अंग अंग सुमरन हो गए।
जी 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 जी। ओकरा बाद यहाँ ये पोखरा बनावल गई, ओकरा बाद ये मंदिर के स्थापना भइल।
और 551 बीघा में पोखरा खोले।
जी, 551 बीघा में पोखरा बा।
हाँ,
ये लगभग कितना साल पुराना मंदिर हुई बाबा?
हम तो अंजाद में अपन 22 गो मोहन छटल रहे,
22 गो महंत। अच्छा
और वैसे ही हमारे खानदान साफ हो गए।
जी, और वो खानदान से भी लोग यही जगह रहत रहे, तो अपन घर यही जगह कि कहीं और?
यही राम हुआ।
रामगढ़। अच्छा, यही जगह रहे नहीं।
जी।
भाई आप जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, जब भी कभी आना हो तो बाबा से ज़रूर मिलिएगा, पूजा पाठ करवाना हो तो बाबा से ज़रूर करवाइएगा। कि बाबा ने बहुत ही छोटे शब्दों में बहुत अच्छी कहानी बताई यहाँ की, और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे। और बहुत बहुत धन्यवाद हमारे वीडियो को देखने के लिए, और नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।